Konika Arora Ester one tower के कुछ और फ्लैट्स में भी पहुंची, वहां पर क्या कुछ नुकसान हुआ इस रिपोर्ट में देखिए।
एस्टर वन में हम इस वक्त एक और फ्लैट पे पहुंचे हैं और ये रेजिडेंट कल रात में ही वापस आ गए थे और इनके फ्लैट की भी हम तस्वीर देखते हैं। हालांकि इनके एक फ्लैट जो एस्टर टू में उसको इम्पैक्ट पहुंचा है। सपना जी, एक फ्लैट को इम्पैक्ट हुआ है, दूसरा फ्लैट कैसा है इस वक्त?
This flat is completely fine. I mean इस फ्लैट में मेरा कोई नुकसान नहीं है, इवन कोई डस्ट नहीं है अंदर। This flat is also this side, but because मैंने यहाँ पर ये शेड uh, लगाया था तो इसकी वजह से डस्ट भी अंदर नहीं है। सो प्लांटर्स के लिए मैंने यहाँ सारे प्लांटर्स रखे थे सो दैट डस्ट की वजह से ख़राब नहीं हो। I am a plant lover, so but मेरे घर में अगर आप देखेंगे तो एवरीथिंग इज़ क्लीन। मैंने थोड़ा कवर करके गई थी, अभी मैंने मॉर्निंग में सब हटाया है, पूरा घर थोड़ा बहुत क्लीन किया है बिकॉज जो माइन्यूट डस्ट है वो अंदर थी। But apart from that there is nothing, nothing is even मेरी ये छोटी छोटी शैंडलियर्स थी, ये भी यहाँ से नीचे नहीं हुई है। मुझे शायद इसका था कि हल्की सी वाइब्रेशन से शायद नीचे आ सकती है, बट एवरीथिंग इज़ ओके.
आपने ये सब सामान आप उतार कर गए,
मैं उतार कर गई थी, मैंने मॉर्निंग में आके अभी सब वापस किया है।
तो आप कल रात में ही आप लोग आ गए थे?
मैं रात में आई थी बट रात में वापस चली गई थी बिकॉज अभी गैस पाइपलाइन नहीं आई है, सो हम लोग अभी दोबारा से वापस आके पूरा क्लीन किया हमने।
तो अभी ये कल रात में ही सपना जी आ गई थी। एक बार बालकनी में देख लें कि कैसा है, क्योंकि आपका बिल्कुल वही फेसिंग है जो टावर का फेसिंग है। अच्छा, जब आप लोगों ने ये फ्लैट, पहली बात तो कितने साल हो गए आप लोगों को ये फ्लैट लिए हुए?
ये वाला फ्लैट मैंने पाँच साल पहले लिया था। उधर वाला फ्लैट हमने बताया बारह साल पहले लिया था, ये पाँच साल पहले लिया था। बट ये जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने पूरा कवर किया क्योंकि अदरवाइज मुझे एसी कवर करने पड़ते हैं, तो आई थॉट कि बजाय एसी कवर करने के I should cover the entire balcony so that ये बालकनी भी बच जाए। इवन मेरा पूरा एक नया ग्लास ये मैंने लगवाया था, so I was little worried about these glasses. So there is no impact, everything is intact, so I am really happy.
बिल्कुल ये सटा हुआ है उस टावर से, तो फिर भी कोई नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि कई लोगों के घरों को नुकसान हुआ है कि मलबा छिटक कर आया है। कोई ऐसा आपको मलबा या पत्थर ऐसा दिखा तो नहीं?
नहीं, मेरी बालकनी में या मेरे ग्लास की साइड ऐसा कोई मलबा नहीं है।
और बाकी के घर पे क्या सब सिचुएशन इस वक्त ठीक है?
एवरीथिंग इज ओके. अगर आप पूरा घर भी देखें तो सब चीज़ें ठीक हैं, अपनी प्लेस पर हैं, इवन कोई चीज़ हिली नहीं है, शैंडलेज है या बाकी सब चीज़ें हैं। This room is completely clean, this nothing.
को थोड़ा डर होगा कि कहीं घर को कुछ नुकसान तो
मैं इसलिए बच्चों को भी वापस नहीं ला रही हूँ because I myself wanted to come back so that मैं देख सकूँ कितना क्लीन है, कितना एनवायरमेंटल डिस्टेंस है, उसके बाद बच्चों को मैं वापस लेने की सोचूंगी।
मैं देख रही हूँ ये बालकनी अभी ओपन है, तो इस बालकनी को भी आप लोग क्या कवर करके गए थे?
मैंने ये बालकनी कवर नहीं की थी तो
तो ये क्योंकि इस फेसिंग का नहीं है तो इसके लिए ज्यादा डर भी नहीं।
जी जी इस तरफ नहीं था मुझे, इस तरफ मैंने बल्कि एसी भी कवर नहीं किया क्योंकि लास्ट डे मैं रुकी थी यहाँ पर तो एसी कवर करने का मुझे टाइम नहीं मिला, सो ये एसी कवर नहीं था, but hopefully this is all nice.
और आप लोग कब गए थे, कब आप लोग फ्लैट छोड़ के गए थे? आखिरी बार जब देखा तो थोड़ा सा तो मन में होगा कि थोड़ी सी शंका कि हाँ कुछ हो सकता है।
Uh, मुझे शंका इस फ्लैट की तो बिल्कुल नहीं थी बिकॉज uh, जिस तरह से एडिफाइस ने हमें बताया था, जिस तरह से कैलकुलेशंस की गई हैं और बिल्डिंग को गिराने की पूरी तकनीक थी, मुझे इस फ्लैट की बिल्कुल भी चिंता नहीं थी। हाँ, थोड़ा सा एस्टर टू के लिए डर था क्योंकि वो बहुत क्लोज है वहाँ के, बट आई थिंक वो भी बहुत प्लेनली सब कुछ हो गया। uh, छोटा सा ग्लास वहाँ का टूटा है विच इज़ बेरेबल.
तो बिल्कुल सपना जी का ये फ्लैट पूरी तरह इंटैक्ट है, इसको कुछ भी नहीं हुआ है, पूरी तरह सेफ है। अब हम एक और फ्लैट में चलेंगे क्योंकि कई ऐसे फ्लैट्स हैं जो बिल्कुल उस बालकनी के, उस टावर के फेसिंग थे जिनको नुकसान पहुंचा है। बालकनी पूरी तरह कवर थी, इसलिए ज्यादा धूल भी इस घर में नहीं पहुंची है। और इस सामने के फ्लैट में भी चलेंगे क्योंकि इस फ्लैट में हालांकि जो हमने सुना है कि थोड़ा सा नुकसान हुआ है। मैम क्या हम अंदर आ सकते हैं? जी मैम, सबसे पहले तो कैसा है इस वक्त फ्लैट, आप लोग कब से आए हैं, क्या देखा है अभी?
अभी एक घंटे पहले ही आई हूँ। वैसे सब ठीक है बट डस्ट काफ़ी अंदर आई है और मेरे टावर के ऊपर जो है उनका शीशा टूटा है तो वो सारा नीचे मेरे टावर में ही है।
अच्छा, वो सारा नीचे आया है। तो अभी एक बार देख सकते हैं कि कितना थोड़ा सा कांच फैला है।
हाँ जी।
तो ये इनका कहना है कि ऊपर का जो कांच टूटा वो यहाँ पर नीचे की तरफ आया है, ये कांच पूरा बिखरा हुआ है। तो ये पूरा बालकनी में कांच बिखरा हुआ है। दरअसल जो फ्लैट हम ऊपर अभी देखकर आ रहे हैं उस फ्लैट का खिड़की का कांच टूटा है और उसका इम्पैक्ट नीचे के फ्लैट पे भी आया है। ये कांच बिखरा हुआ है। अभी आप क्लीनिंग कर रही हैं, ये बालकनी में काफी धूल आ गई, क्या कुछ मलबा इस तरफ भी आया?
नहीं, मलबा तो नहीं आया बस, बट वही है डस्ट बहुत ज़्यादा आई है, बहुत ज़्यादा डस्ट है।
आपके किसी कांच को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा?
नहीं नहीं, कोई नुकसान नहीं पहुंचा है।
तो दरअसल जो सारे जिन चीजों को नुकसान पहुंचा है, जिन कांच को, वो इस फेसिंग में रहे हैं, यानी कि जो भी कांच इस तरफ लगा है बिल्कुल उस टावर से सटा हुआ था, उसी को नुकसान पहुंचा है। और मलबा जब एकदम से जब धुएं का गुबार उठा, मलबा जब आया तो मलबा की वजह से ही ये कांच जो पत्थर है वो कांच पर लगे और उसी की वजह से कांच जो है वो टूटा है। इस तरफ कांच नहीं था इसलिए पूरी तरह सेफ है, लेकिन अभी भी जो धूल है वो काफी ज्यादा है। मैम अभी वक्त लग जाएगा क्लीनिंग में?
अभी तो तीन चार दिन का टाइम लगेगा पूरी क्लीनिंग में, क्योंकि अभी ये कर्टन भी हटना है, कर्टन हटने के बाद ये सारी डस्ट आएगी नीचे।
अच्छा, थोड़ा डर था और फ्लैट देख लें कि कुछ और नुकसान तो नहीं हुआ है?
नहीं नहीं, ऐसा कोई खास नुकसान नहीं, बट हाँ वही है, डस्ट बहुत ज़्यादा हो गई है घर के अंदर ना। जब गए थे तब बहुत डरे हुए थे कि क्योंकि आप लोगों के थ्रू ही सुन रहे थे कि भूकंप लाइक झटका भी आ सकता है या कुछ और चीज़ें भी हो सकती हैं, तो इसीलिए हमने, मैंने अभी जस्ट ये सब वॉलपेपर ये सब लगाई है यहाँ पे अपने फादर इन लॉ की, ये सब मैंने उतार के रखी हुई थी सब चीज़ें। ये
सारा चीजें उतारी थी। ये एक कबर्ड भी है, इसको लेकर कुछ आपको डर था?
हाँ, मैं इसको ढक के गई थी पूरा, इसको पैक करके ढक के गई थी इसको।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।